प्लास्टिक से बने डिस्पोजिबल आइटम के बदले आज पेपर से बने डिस्पोजिबल को उप्योग में लाने की सलाह दी जा रही है। कैसे इस बनाने वाली मशीन के साथ ही आपको इस बिस्पोजिबल आइटम को करने के लिए कौन-कौन से लाइसन्स और रिजिस्ट्रेशन के जरूर पड़ेगी, इन सब बातों में ठ्यान लगाने की जरूरत है। सबसे ज़ादा ज़रूरी है मार्केट रिसर्च इनमें कोई दो राय नहीं कि पेपर कप और प्लेट की ज़रूरत आजकर हर सेक्टर और जगाओं पर पड़ती है ये एक ऐसा प्रोडेक्ट है जिसका इस्तेमाल बड़े शेहरों से लेकर छोटे कस्वों और गाओं तक हर जगा बड़े पैमाने में किया जाता है लेकिन क्योंकि शुरुआती दोर में आपको अपनी फैक्टरी में बने प्रोड़क्ट को अपने स्थान से ज़ादा दूर सप्लाई करने में परिशानी हो सकती है इसलिए आपको अपनी शहर के लोकल मारकेट में रिसर्च करने के अपने प्रोड़क्ट की सप्लाई करने होगी आप शुरू में अपने नजदी की मारकेट, चाय की दुकान, होटेल, ढाबोन, जनरल स्टोर या किसी बड़े मॉल या सूपर मारकेट में इने सप्लाई कर सकते हैं इसलिए आपको यह जाना काफी जरूरी है कि आपके एरिया में या जहां आप अपनी फैक्टरी डाल रहे हैं वहाँ इस तरह का कोई बिजनस पहले से स्थापित तो नहीं है और आपके नज़्दी की लोग किनकी मौकों पर पेपर कप और प्लेट या फिर पेपर से बने दूसरे डिस्पोजिबल आइटम का अस्तेवाल करते हैं और किस प्रकार और आकार के डिस्पोजिबल की मांग उस एरिया में सबसे ज़ादा है अगर आपके पास पेपर कप और प्लेट की फैक्टरी उडानने के लिए ठीक ठाक बजट है तो अच्छी बात है लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आपको इसके लिए एक अच्छा खासा पैसे की ज़रूरत है ताकि आपकी फैक्टरी और आपका काम सही से शुरू हो सके तो दिस्पोजिबल फैक्टरी के लिए दुकान, जगा और लोकेशन फैक्टरी के लिए आपको ऐसी जगा की ज़रूरत पड़ेगी जहां से आप अपने बिजनस को अच्छी तरह से चला पाएं दिस्पोजिबल आइटम बनाने वाली मशीन का आगार जादा बड़ा नहीं हो आप कोई दुकान या फिर खाली जगा ले सकते हैं लेकिन जगा लेते समय लीज या रेंट एग्रिमेंट ज़रूर करा ले डिस्पोजिबल फैक्टरी के लिए ज़रूरी लाइसेंस और रेजिस्ट्रेशन अगर आप चाहें तो शुरू में अपने बिजनस को रेजिस्ट्रार आफ कमपनीज में प्रॉपर राइटर्शिप के तहट रेजिस्ट्र करा सकते हैं वो इसलिए क्योंकि रेजिस्ट्रेशन करने में आपको कोई खास अपचारिकताओं की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी आसानी से कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके द्वारा पेपर कप और प्लेट के प्रोड़क्ट को सरकारी एजन्सिस भी खरी दें तो उसे बिजनिस को उद्द्योग आधार में भी रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं पेपर कप और प्लेट बनाने के लिए आप आटोमेटिक मशीन का इस्तिमाल कर सकते हैं इस मशीन की कीमत 6 लाग से 15 लाग तक हो सकती है मशीन का रेट उसके द्वारा बनने वाले उत्पादन शम्ता के आधार पर अलग लग होता है यानि जो मशीन हर घंटे में जादा डिस्पोजबल बनाती है उसकी कीमत साधा होती है और जो मशीन कम पेपर कप बनाती है उसकी कीमत कम तो आप अपने बजट और बिजनस के आकार के हिसाब से इस मशीन को खरीच सकते हैं इसके साथ ही disposable बनाने के लिए आपको कुछ सामान की भी आवशकता पड़ेगी जैसे की खास तरह के poly coated paper, dye or printing chemical, bottom rear paper, disposable cup pack करने के लिए पी-पी cover और cotton box और factory के लिए करमचारी करें आपकी फेक्टरी में करमचारीوں की निवत अस बात पर निरभर करती है कि आपके किस लेवल में अपना काम शुरू कर रहे हैं और आपके प्लांट की प्रोड़क्षन शमता क्या है यानि जितनी बड़ी आपकी फेक्टरी होगी आपको उतने ही करमचारीों को अपने साथ जो जो मशीन ओपरेटर, पेपर कप और प्लेट की चेकिंग और पैकेजिंग के लिए आप चाहें तो महिला करमचारियों को न्युक्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो ऐसी महिलाओं को रखना पड़ेगा जो इस काम को आसानी से कर सके। साथ ही एक आफिस असिस्टिन के भी जरूरत पड़ेगी। इस काम में सबसे बड़ी और अच्छी चीज ये है कि आपको दिस्पोजिबल बनाने के लिए किसी कुशिल कारेगर या पिर अनुभवी व्यक्ति की खास जरूरत नहीं है। इसलिए आपको अपने काम के लिए करमचारियों की खास खोच नहीं करनी होगी। जहां तक डिस्पोजिबल कप और प्लेट के निर्मान कारे या उसके प्रोडक्शन की बात है तो डिस्पोजिबल बनाने की मशीन को चलाना काफी आसान काम है। इसे किसी भी आदमी को केवल कुछ समय या कुछ घंटे की ट्रेनी के बाद आसानी से समझाया जा सकता है। ओकी क्रेडिट, बिजनेस ओकी है।